हेलो गाइस केसो हो आप सब तो आज की इस नई वीडियो के अंदर आपका फिर से स्वागत है आज हम बात करने वाले हैं दस हजार उपिक अंदर माने वाले तीन सबसे तगले बावरफुल स्मार्टफॉन के बारे में जो आपको सेप्टेंबर के लेटिस्ट महीने के सबसे बड़िया देखनों को मिल जाएंगे डिजाइनि वाइंड लुक वाइसन काफी अच्छे देखनों को मिलेंगे वह तो आपकी च्विस आपको कैसा स्मार्टफॉन पसंद और डिसपेलिया अगरस इन सबी आपको सब्सक्राइब में आपको इस में साइद मृंटन वाला स् के सबी स्मार्टफोन में और साथ में आपको बड़िया कैमरा मिल जाएगा वो भी 10,000 रुपी के अंडर में तो आगर आपको भी एक 10,000 रुपी का बड़िया सा स्मार्टफोन खरीदना है तो आप इस वीडियो को एंट तक जरूर देखना तो चलिए इस वीडियो को ष तो फॉन में जो आपको डिस्प्ले मिलती है वह है 6.7 जिसकी फॉल-एच्टि पलफ절म को चल्ब ऑग्रंग मिलने वाले कशा है डिस्पले काफि काफिय बड़िया है एंड बात करते हैं इस फोन की प्रोसेसर की कि फोन में आपको मिल जाता है यूनिशोक 7610 वाला प्रोसेसर जिसमें आपको परफॉर्मेंस काफी जादा अच्छी मिल जाएगी आप इसमें पपजी स्योडी वाले गेमों को एजडी पर मीडियम सेटिंग्स पर एजली प्ले कर सकते हैं आपको लेगिंग वाली प्रोग्लम से नहीं देखने को मिलेगी एंड काफी जादा अच्छा प्रोसेसर आपको परफॉर्मेंस काफी जादा बड़िया देखने को मिल जाती है और इस फोन की बैटरी की बड़ी बैटरी और फोन मापको टेन वोट का चारजर कब देगी तो बैटरी काफी जादा लोंग टाइम तक चलने माली है तो आप इसे जादा यूज करिए तो नो डाट आपको कोई भी बैटी के मामले में दिक देखने को मिलने वाली है एंड फॉन मांको बेक साइड मेरे देखने को मिलता है और दो मेगा पक्सल का डैप से देखने को मिलता है जिससे आप टेनेटी की वीडियो को ठाटी एपियस पर शूट कर पाएंगे और फाइनली बात कर लेते हैं उनकी प्राइस की तो यह वारे स्मार्टफोन आपको चाहिए परस्ट टीवी स्टोई रिवाला वेंड नो हज़ा नो सुनिने आनवे का देखने मिल जाती है वह भी 10,000 करना में ऐसी परफॉर्मस डिजाइन से नहीं मिलता जो इसी स्मार्टफोन में आपको मिलता है तो डिजाइन तो आपको काफी जदा पसंद आने वाला है क्योंकि यह स्मार्टफोन डिजाइन के मावले में सबसे ज़्यादा बढ़िया अंदर 10,000 तो आप बात कर लेते हैं इस फोन की स्पेसिफिकेशन से तो फोन में आपको मिल जाती है 6.52 इंचेस की HD पलस LCD वाले डिस्पेले और यह वाले डिस्पेले 60Hz के रिफ्रेश रेट के साथ आती है और फोन में आपको 400 निट्स की पीक ब्रैटनेस देखने को मिल जाती है तो कंडिशन में नो डाउट आपको कोई भी प्रोब्लम देखते हैं को मिलने वाली है ब्रैटनेस के लेवल पे डिस्पेले काफ ज़्यादा बढ़िया है स्मार्टफोन की एंड फोन में आपको जो प्रोसेसर मिलता है वह है यूनिशोक का T612 वाला प्रोसेसर जिसमें आप ऑले तो को कड़ेंट वाले गेमों को एजली प्ले कर सकते हैं आप इसमें प्रफॉर्मस में बढ़ने काफ़ ची मिलने वाली आप मुझा की यूई की तो यह वाले समार्थपोन आपको टोग्स अडोरी 11 पर देखने को मिल जाता है सायर मांटन वाला फिंगर यंड दिन को मिल जाता है इंड फॉन वाफ को सबस्क्राइब कर देखने को मिल जाता है जिस से आप 1080 की वीडिया को 30ापीज कर पाएंगे और शेली के पाइस की तो यह वाले स्मार्टफोन की तो आफ से प्राइफ का सबसे तगला स्मार्टफोन काफ जड़ा अच्छी स्पेसिफिकेशन के साथ आता है उत पॉन अपको आभी डिस्प्रेस मिल जाती है पर्फॉइमस भी काफ़ जदा बढ़िया मिलती है केमरा भी टॉप लेवल का है मगर या इसकी आपको प्राइस थोड़ी से जादा देखने को मिल जाती है जिसका नाम है मोटो जी ठाटी वनी स्मार्टवान तो बात कर लेते हैं इस फोन की भी स्पेसिफिकेशन से तो फॉन मापको जो डिस्प्ले मिलती है वह सिक्स पॉंट फॉइंचेस की एफएज़ी पलस एमुलेड वाले डिस्प्ले मिल जाती है फॉन मापको 60 हर्स का रेफरेश एट मिलता जो काफी जादा पावर्फुल है आप इसमें पबजी एंद फ्रिफार वाले गेमें को इसली हाई सेटिंग से प्ले कर सकते हैं आपको गेमिंग करते समय कोई भी दिख्क्र देखने को नहीं मिलने वाली है और प्रोसेसर काफी जादा लिटरली काफी जादा बढ़ी आप आपको कोई एड्स देखने को मिलने वाले काफी जादा अच्छा यूजर इंटर्फेस देखने को मिलने वाला है और साथ मापको बेक साइड में भी देखने को मिलने वाला है और बात कर लेता है इस फोन की बेटरी की तो फोन मापको मिल जाती है 5000 मिली एंपिया की बड़ देखने को मिल जाता है आप इन दोनों ही केमरे से टेने 880 की वीडियो को ठाटी ये पर शूट कर पाएंगे केमरे क्वालिटी काफ जादा बढ़िया देखने को मिल जाती है और फाइनल बात कर लेता है इस वोन की भी प्राइस की तो यह वाला स्मार्टफोन आपको चाल पर पूल जाता है जाता है